वेलकम स्टूडेंट्स, आज है 12 अक्टूबर 2020। आज से जुड़े जितने भी इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन बनेंगे हम उसको इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ ही उनसे जुड़े जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होंगे हम उन पर भी चर्चा करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, किसने स्वदेशी ड्रोन रुस्तम टू का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो हाल ही में डीआरडीओ ने इसका सफलतापूर्वक निरीक्षण किया। अब डीआरडीओ की बात आती है तो डीआरडीओ की फुल फॉर्म क्या है? Defence research and development organisation, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में नई दिल्ली में हुई थी और इसके अध्यक्ष जी सतीश रेड्डी है। क्वेश्चन नंबर टू, हाल ही में स्वामित्व योजना के अंतर्गत संपत्ति कार्ड वितरण योजना का शुभारंभ किया गया है। किसने किया है? तो नरेंद्र मोदी ने किया है। अब नरेंद्र मोदी की बात आती है तो ये हमारे देश के प्रधानमंत्री है। और ये क्यों किया गया है संपत्ति कार्ड वितरण योजना? इसका उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में मकान मालिकों को उनके भवन के अधिकार का रिकॉर्ड उपलब्ध कराना है और संपत्ति कार्ड जारी करना है। नरेंद्र मोदी हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, हम आपको बता चुके हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस इंटरनेशनल गर्ल्स डे कब मनाया गया है? ग्यारह अक्टूबर को इंटरनेशनल गर्ल्स डे अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया है। अब इस दिवस को मनाने का उद्देश्य क्या है? बालिकाओं के अधिकारों का संरक्षण और बालिकाओं के सशक्तिकरण को बढ़ावा देना और समाज में लड़कियों को लड़कों के समान अधिकार दिलाना इसका उद्देश्य है। इस दिवस को मनाने की घोषणा यूनिसेफ ने की थी। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस 2020 का थीम क्या है? My voice our equal future. My voice our equal future इसकी थीम थी। क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में जारी रैंकिंग में मुकेश अंबानी लगातार कितने साल भारत के सबसे अमीर लिस्ट में शीर्ष पर रहे हैं? अभी फोर्ब्स ने जो जारी किया है उसमें ये तेरह साल से प्रथम स्थान पे रह रहे हैं मुकेश अंबानी, जो भारत के सबसे अमीर लोगों की लिस्ट होती है उसमें। अब टॉप थ्री व्यक्तियों के नाम बताते हैं। मुकेश अंबानी जो रिलायंस इंडस्ट्रीज के हैं, गौतम अडानी अडानी ग्रुप के चेयरमैन और शिव नाडर एचसीएल के संस्थापक। क्वेश्चन नंबर फाइव, ताइवान राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया है? 10 अक्टूबर को ताइवान राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। अब ताइवान की बात आती है तो ताइवान एशिया महाद्वीप में स्थित है। इसकी राजधानी ताइपे है, करेंसी नई ताइवान डॉलर है और प्रधानमंत्री साई इंग वेन है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में भारत एवं अमेरिका के बाद किस देश में टिकटॉक ऐप बैन कर दिया गया है? तो कौन सा देश है जो भारत और अमेरिका के बाद टिकटॉक बैन किया है? तो वो है पाकिस्तान। अब टिकटॉक की बात आती है तो टिकटॉक एक सोशल नेटवर्किंग साइट है और यह देश चीन की कंपनी है। टिकटॉक की पेरेंट कंपनी बाइट डांस है। क्वेश्चन नंबर सेवन, किस राज्य की सरकार ने मुख्यमंत्री स्वराज योजना शुरू किया है? किस सरकार ने किया है? उत्तराखंड सरकार ने मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना शुरू की है। इस योजना के तहत राज्य के लोगों को बेरोजगारी से मुक्त करना है और लोगों को रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना है। अब उत्तराखंड की बात आती है तो इसकी स्थापना 9 नवंबर 2000 को हुई थी। झारखंड की भी स्थापना 2000 को हुई थी और उत्तराखंड की भी। राजधानी यहाँ की देहरादून है। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत है जो कि बीजेपी पार्टी से है। गवर्नर बेबी रानी मौर्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, कौन सा देश जेनेटिकली मॉडिफाइड गेहूं को मंजूरी देने वाला पहला देश बन गया है? तो अर्जेंटीना। अर्जेंटीना जो है वो पहला देश बन गया है जो कि जेनेटिकली मॉडिफाइड गेहूं को मंजूरी दे दिया है। अब अर्जेंटीना की बात आती है तो अर्जेंटीना दक्षिण अमेरिका में स्थित है। इसकी राजधानी ब्यूनस आयर्स है। यहाँ की करेंसी पेसो है। क्वेश्चन नंबर नाइन, जगजीत सिंह को किस राज्य में एटीएस का प्रमुख नियुक्त किया गया है? महाराष्ट्र में इनको जगजीत सिंह को एटीएस का प्रमुख नियुक्त किया गया है। तो अब महाराष्ट्र की बात आती है तो इसकी राजधानी मुंबई है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे है, शिवसेना पार्टी के ये है। गवर्नर भरत सिंह कोश्यारी है और मुख्य न्यायाधीश दीपांकर दत्ता है। क्वेश्चन नंबर टेन, विश्व अंडा दिवस वर्ल्ड एग डे कब मनाया गया है? 9 अक्टूबर को विश्व अंडा दिवस वर्ल्ड एग डे मनाया गया है। इसका उद्देश्य क्या है? तो इस दिवस को मनाने का उद्देश्य अंडे की पौष्टिक महत्ता पर जागरूकता बढ़ाना है। अगर हमारा ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो please like, share and subscribe.